Rajasthan State का ayush counselling के लिए registration स्टार्ट हो गए हैं। इसका मैं आपको इस Video में शेड्यूल बताऊंगा। तो सबसे पहले हम इसकी website Raj U G P G Ayush counselling dot in पर जैसे ही visit करते हैं, यहाँ पर click here for counselling process for session 2021 लिखा है। जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो काउंसलिंग पोर्टल पर आ जाते हैं। यहाँ पर इम्पोर्टेंट लिंक्स दिया गया है, न्यू registration और एप्लीकेंट लॉगिन का लिंक दिया गया है। अगर आपने फर्स्ट बार registration करना है तो न्यू registration पर क्लिक करके registration कर सकते हैं। अगर आपने registration कर दिया है तो एप्लीकेंट लॉगिन पर क्लिक करके आगे की स्टेप्स पूरी कर सकते हैं। अब एक बार इसमें हम काउंसलिंग शेड्यूल देखें तो इसमें दो प्रकार का काउंसलिंग शेड्यूल दिया गया है, एक ऑल इंडिया कोटा और एक स्टेट एंड एनआरआई कोटा। अब मैं आपको समझा देता हूं कि ये दोनों कोटा क्या है। तो ऑल इंडिया कोटा का मतलब है कि हर एक स्टेट की जो प्राइवेट आयुष कॉलेज हैं उनमें 15% सीट्स हैं वो अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए रिजर्व हैं, यानी कि उन 15% सीटों पर कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। पहले इसकी counselling double A triple C द्वारा करवाई जाती थी, लेकिन अब इन प्राइवेट कॉलेज की काउंसलिंग स्टेट ही करवाएगा, लेकिन उस स्टेट में अदर स्टेट के कैंडिडेट 15% सीटों पर एडमिशन ले सकते हैं। तो ये ऑल इंडिया कोटा की सीट रिजर्व है। इसमें स्टेट और एनआरआई कोटा की हम बात करें तो इसमें गवर्नमेंट की जो 85% सीट है उसके लिए स्टेट करवाएगा, बाकी 15% से तो डबल ए ट्रिपल सी करवा ही रहा है। बाकी जो 85% प्राइवेट आयुष कॉलेज हैं उनकी काउंसलिंग भी स्टेट और एनआरआई कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं। तो जो ऑल इंडिया की सीट्स हैं वो 15% आयुष कॉलेज में प्राइवेट कॉलेजों में सीट रिजर्व हैं, उनके लिए ये काउंसलिंग होगी और ये Rajasthan State द्वारा ही करवाई जाएगी। अब सबसे पहले हम स्टेट का शेड्यूल देख लेते हैं। तो स्टेट का जो registration की लास्ट डेट है 20 दिसंबर 2020 है। उसके बाद में प्रोविजनल लिस्ट पब्लिश हो जाएगी पीडब्ल्यूडी, डिफेंस, पैरामिलिट्री और एनआरआई कैंडिडेट की, वो 5 दिसंबर को हो जाएगी। इसके बाद में इन कैंडिडेट का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा जोधपुर में, वो 7 जनवरी को सुबह 9 बजे से होगा इसमें। इसके बाद में जो provisional merit list state quota की फर्स्ट राउंड के लिए डाली जाएगी वो 13 जनवरी 21 को डाली जाएगी। इसमें चॉइस फिल और लॉक कर सकते हैं आप 14 से 16 जनवरी 21 तक।
इसके बाद में आप जब काउंसलिंग फ़ीस आप चॉइस फिल करेंगे तो आपकी काउंसलिंग फ़ीस लगेगी, वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ लगेगी इसमें। इसके बाद में फर्स्ट राउंड का जो अलॉटमेंट आएगा वो नाइनटीन जनवरी ट्वेंटी वन को आ जाएगा। इसके बाद में रिपोर्टिंग होगी वो ट्वेंटी वन से ट्वेंटी थ्री दिसंबर को होगी। इसके बाद सेकेंड राउंड का और मॉपअप राउंड का जो शेड्यूल है वो आपको बाद में बताया जाएगा। तो ये है स्टेट कोटा का शेड्यूल, जिसमें गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों प्रकार के काउंसलिंग होगी इसमें। इसके बाद में हम बात करें ऑल इंडिया कोटा की, तो ऑल इंडिया कोटा के ऑनलाइन registration की लास्ट डेट भी वही 20 दिसंबर 2020 है। इसमें भी 25,000 चॉइस फिल के टाइम में डिपॉजिट करने होंगे। फर्स्ट राउंड का जो अलॉटमेंट रिजल्ट आएगा वो 25 दिसंबर को आ जाएगा। इसके बाद में 26 से 29 रिपोर्टिंग होगी। इसके बाद में जो वैकेंट सीट 30 दिसंबर को बता दी जाएंगी और सेकंड राउंड में दोबारा registration करने की डेट थर्टी फर्स्ट दिसंबर से 1 जनवरी 2021 होगी इसमें। इसके बाद चॉइस फिलिंग की जो डेट होगी वो 3 से 4 जनवरी को होगी। सेकंड राउंड का जो सीट अलॉटमेंट होगा ऑल इंडिया के लिए वो 7 जनवरी 2021 को होगा। इसके बाद रिपोर्टिंग डेट 8 से 11 जनवरी 2021 को होगी। तो ये ऑल इंडिया का शेड्यूल है। तो इस प्रकार से अगर आप राजस्थान के ayush counselling में भाग लेना चाहते हैं तो जो स्टेट के कैंडिडेट हैं Rajasthan State के, वो स्टेट में registration करें और जो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं ऑल इंडिया के, वो प्राइवेट 15% सीट्स के लिए registration कर सकते हैं। बाकी आगे जो भी अपडेट होगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।